किसान भाइयों, आप ये जो हमारे हाथ में दवा देख रहे हैं ये है Bio Soilz और ये जर्मन तकनीकी से बनाई गई ऐसी दवा है जो आपके बंजर हो चुके खेत को उपजाऊ बना देती है और जो आपकी फसल है उसका जो उत्पादन है इसको दोगुना कर देती है। हम ऐसे ही नहीं बोल रहे हैं, ये चीज़ इसका जो प्रयोग है यह किया जा चुका है और इसका रिजल्ट आ चुका है। आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे कि जो Bio Soilz दवा है किस तरीके से आपकी मिट्टी को उपजाऊ बना रही है और इसके साथ साथ जो किसान भाइयों की फसल है उसका जो उत्पादन है इसको दोगुना कर रही है। प्रूफ के साथ हम आप लोगों को दिखाएंगे इस वीडियो को, चाहे आप रासायनिक तरीके से खेती कर रहे हो या organic तरीके से खेती कर रहे हो, दोनों ही परिस्थितियों में आप इस दवा का उपयोग कर सकते हैं। और जो आपकी मिट्टी का स्वास्थ्य है, चाहे उसका पीएच हो, चाहे उसमें उपजाऊपन हो, चाहे उसमें सूक्ष्म पोषक तत्वों की कमी हो या उसमें सूक्ष्म जीवों की कमी हो, यह सारी चीज़ें यह दवा करती है। तो आइए चलते हैं, हम आप लोगों को दिखाते हैं कि जो किसान भाई प्रयोग किए हैं उनका रिजल्ट क्या रहा है और आप लोग इसे किस तरीके से अपने खेतों में प्रयोग कर सकते हैं। नमस्कार, मैं हूं Dev Maurya और आप लोग देख रहे हैं Smart Kisan यूट्यूब चैनल। अगर अभी तक आप लोग Smart Kisan यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन दबा दीजिए, जिससे आप लोगों को सही सटीक और व्यवहारिक जानकारी समय समय पर मिलती रहे। सबसे पहले जो आप अपना परिचय है किसान भाइयों को दीजिएगा कि किस तरीके से आप जो एफपीओ है उसको चलाते हुए और ये सारा एक्सपेरिमेंट करके किसानों को नई नई जानकारियाँ दे रहे हैं। और ख़ास तौर पे हमें तो ये जानना है कि जो आपकी मिट्टी ऊसर होती जा रही है उसमें आप गेहूं की फसल लगा करके इतना बेहतरीन उत्पादन वगैरह सारी चीज़ें किए, तो एक परिचय अपना किसानों को दीजिएगा।
सबसे पहले कि सबको मेरा नमस्कार। मेरा नाम हरि कृष्ण दुबे है, मोनू के नाम से लोग मुझे जानते हैं। अ, मैं एक एफ पी ओ चलाता हूँ जिसका नाम Azamgarh agro producer company limited है, जो आजमगढ़ ज़िले के जहानागंज ब्लॉक के अंतर्गत एक बसगीत गांव है, वहीं पे स्थित है। यहाँ हमारी कंपनी से लगभग पंद्रह सौ शेयर होल्डर किसान जुड़े हुए हैं।
जी।
इस बार हम लोग गेहूं की खेती किए हैं जो अच्छी वैरायटी का B H U twenty five.
जी।
तो हम लोग organic पे ज़्यादा ध्यान देते हैं, रासायनिक पे कम। और
आ, देखा जाए तो अब जो चीज़ें हैं ये धीरे धीरे परिवर्तित हो रही हैं और अब लोग रासायनिक से जो है organic की तरफ आ रहे हैं। तो आप किस तरीके से जो organic खेती इसको कर रहे हैं?
देखिए, रासायनिक का यूज हम एकदम नहीं करते हैं और हम हमारे यहाँ गाय भी हैं, गोबर भी खेत में डाला जाता है।
जी। जी।
और जो हमसे किसान जुड़े हैं उनको हम बोलते हैं कि आप रासायनिक एकदम मत करिए।
जी।
अगर एकदम ख़त्म नहीं कर पा रहे हैं तो उसको थोड़ा थोड़ा कर कर के ख़त्म कर दीजिए।
हाँ हाँ।
हमारे पास प्रोडक्ट भी ऐसे organic हैं जो रासायनिक की अपेक्षा काफ़ी अच्छे हैं और सस्ते भी हैं, और जिसका आपको अभी चलेंगे आपको खेत में दिखाएंगे उसके जो फ़ायदे कितने अच्छे हैं।
जी। हाँ। जी। जी। आ, अभी हम यहाँ पर बैठे हुए हैं तो आ, जब आपसे पहले बातचीत हो रही थी तो आपने बताया कि जो आपकी मिट्टी ऊसर पड़ी हुई है तो आप दवा डालें तो उसमें काफ़ी अच्छे से सुधार आ गया और वो जो दवा आप बता रहे थे कि वो organic ही है और आपका जो गेहूं देखे ये भी काफ़ी बेहतरीन है, तो वो दवा कौन सी है ज़रा उसके बारे में हमें डिटेल दीजिएगा।
देखिए, दवा है Bio Soilz.
जी।
ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी की है। एक एक लीटर की बोतल में आती है एक एकड़ के लिए।
जी।
वो सौ लीटर पानी में इसको डाला जाता है।
जी।
और बुआई से पहले जब खेत बनाया जाता है, खेत बना के उसको नीचे जो है एकदम नीचे ज़मीन से छिड़काव किया जाता है।
हम्म हम्म। हम्म। जी।
उसके बाद आप फसल की बुआई कर दीजिए।
जी।
इससे क्या होता है, जो लाभदायक जीवाणु होते हैं मिट्टी में वो एक्टिव हो जाते हैं, जिससे भरपूर मात्रा में फसल को पोषक तत्व प्रदान करने लगते हैं।
हाँ हाँ। जी। जी।
सबसे बड़ा फ़ायदा इसका यही है।
ज़रा हमें ये दिखाइएगा। यहाँ पर जो प्रोडक्ट है ये है Bio Soilz और यहाँ पर जो इसका बेनिफिट है ये लिखा गया है रेगुलेट सॉयल पीएच, मतलब ये जो दवा है यह आपके जो मिट्टी का पीएच होता है इसे नियंत्रित करके आपके फसल के लिए काफ़ी बेहतर बनाती है। और यह मिट्टी की जो उर्वर क्षमता है और उसमें जो सूक्ष्म जीव होते हैं जो फसलों के विकास में काफ़ी सहायक होते हैं और जो भी तत्व पाए जाते हैं मिट्टी में उन्हें फसलों को दिलाने में काफ़ी हेल्प करते हैं, जैसे राइजोबियम वगैरह हो गए हैं। तो ये सब चीज़ें जो है काम करती है दवा। और ये जो है जो भी आपके प्लांट न्यूट्रिएंट होते हैं ज़रूरी जो मिट्टी में उपस्थित हैं, जब आप इस दवा का उपयोग करते हैं तो वह बहुत ही आसानी से जो आपका पौधा होता है मिट्टी से उठा लेता है। नहीं तो क्या है, आज के समय में लोग डीएपी यूरिया दम पे दम डाले जाते हैं, पर उसका क्या है, रिजल्ट ही नहीं मिलता। जब पौधा उसको मिट्टी से उठाएगा नहीं तो भी रिजल्ट क्या मिलेगा।
आप देख ही रहे हैं, देखिए इसमें काफ़ी डिफरेंस है।
जी।
इसकी जो पौधे काफ़ी स्वस्थ हैं, इसकी बालियाँ बड़ी बड़ी हैं।
जी।
इसमें दो ही पानी का यूज किया गया, जबकि बगल वाले में तीन पानी का यूज किया है।
हम्म।
ये जो वैरायटी है B H U twenty five है, जो बगल वाली वैरायटी है एच डी उनतीस सड़सठ है।
हम्म। जी।
आप देख सकते हैं दोनों में कितना डिफरेंस है।
जी।
इसके पौधे इससे बड़े भी हैं।
बड़े भी है।
हाँ।
अच्छा, बुआई इसकी कब कब हुई थी?
इसकी बुआई लगभग दस दिन पहले हुई है, इसकी दस दिन बाद हुई है।
मतलब उनतीस सड़सठ जो है इसकी बुआई दस दिन पहले हुई थी और इसकी दस दिन बाद हुई थी, फिर भी ये बराबर समय में तैयार हुआ और जो इसका उत्पादन दिख रहा है ये ज़्यादा है।
हम्म। हाँ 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 हाँ, ये उनतीस सड़सठ की बजाय इससे अच्छा है।
यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हम यहाँ पर इसकी एक जो उनतीस सड़सठ है इसकी एक बाली ले रहे हैं। आप इसकी एक बाली ज़रा दिखाइएगा। यहाँ पर बालियों में जो डिफरेंस है ये देख रहे हैं आप लोग कि लगभग बीस से पच्चीस परसेंट जो है इसकी जो बाली है जिसमें Bio Soilz जो दवा है ये इस्तेमाल की गई है और जो पौधे हैं इसमें भूसे भी ज़्यादा बनने वाले हैं, जबकि जिसमें इस्तेमाल नहीं की गई है उसमें दाने कम है और इसका जो स्वास्थ्य है ये भी काफ़ी ख़राब है। आइए हम आप लोगों को वो दिखाना चाहेंगे कि यहाँ पर जो रेह वाली मिट्टी होती है वो किस तरीके से है और जहाँ पर इस दवा का इस्तेमाल किया गया है Bio Soilz का वो कैसा है। अभी आप लोग देख सकते हैं जो हम आपको बता रहे थे कपड़े धोने के लिए रेह प्रयोग की जाती है, इतनी ज़्यादा ख़राब मिट्टी है। पीछे देख सकते हैं यहाँ पर जो गेहूं बोया गया है, यहाँ पर हम बैठे हुए हैं, उसके बावजूद भी वो हमसे छोटा है, जबकि वो बड़ा होना चाहिए था। और मिट्टी यहाँ पर देख रहे हैं जो कपड़े धोने के लिए प्रयोग की जाती है, इसमें मिट्टी में सफ़ेदीपन भी आ जाता है। एक बार हम आपको नज़दीक से यहाँ पर दिखा देना चाहेंगे कि ये आ, किस तरीके से है। इस मिट्टी को आप यहाँ क्या बोलते हैं?
ऊसर मिट्टी बोलते हैं, रे है, जो लोकल भाषा में इसको रे बोलते हैं।
जी जी। अच्छा।
अच्छा हुआ है,
तो आप इस दवा के बारे में आपका क्या विचार है?
बहुत ही अच्छी दवा है। जितने भी किसान बंधु हम सबसे चाहेंगे कि आप दवा को यूज करिए, एक organic है पूर्ण रूप से, और अपने स्वास्थ्य को आपको बेहतर करना है तो इस organic दवा का भी आपको यूज करना चाहिए।
जी। जी, अगर आप organic चीज़ों को बढ़ावा देते हैं और ऐसी चीज़ों को आप उपयोग में लेकर के आते हैं तो आप अपने खेत के स्वास्थ्य के साथ साथ जो आम जनता है उसके स्वास्थ्य प्लस अपने घर परिवार सबका स्वास्थ्य आप बढ़ा रहे होते हैं। ये जो प्रोडक्ट है, अगर आप लोग इसको ख़रीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम इसका लिंक दे रखे हैं, आप जा कर के कम से कम एक बार ट्राई करके तो देखिए। ऐसा नहीं हम कह रहे हैं कि आप ज़िंदगी भर प्रयोग ही कीजिए, एक बार ट्राई कीजिए और उसके बाद देखिए। हम यहाँ पर जो भी चीज़ें लाते हैं वो वास्तविक होती हैं और ये किसान भाई हैं, लोगों के साथ मिलकर के काम कर रहे हैं और जो रिजल्ट है यहाँ पर आप लोग देख चुके हैं। इस वीडियो को अब हम सब यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं आप लोगों से एक नई वीडियो में, तब तक के लिए चलते हैं। जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान।